एपिसोड की शुरुआत में हमें क्विंग लुआन पिक के यहाँ दिखाया जाता है, जहाँ पे हम देखते हैं एक आदमी को जिसका नाम बे होता है, जो कि यहाँ पे लकड़ियों को काट रहा होता है। यहाँ पे इसने काफी सारे लकड़ियों को काट दिया होता है। तभी इसके सामने इसका सिस्टम अपीयर हो जाता है, जो कि इसे बताता है कि आज उसने 3.65 मिलियन firewood को चॉप किया है। ये कहते हैं कि मैंने आज भी काफी सारी लकड़ी को चॉप किया है। ये फिर हमें बताता है कि जैसे कि आप सोच रहे हो, मैं ओरिजिनली अर्थ के यहाँ से हूँ, वहाँ पे मैं एक टॉप स्ट्रीमर था और काफी यंग भी था मैं, पर यहाँ पे कंपनियों की बातें ना सुनने की वजह से उन्होंने मुझे अनदेखा कर दिया और मैं डिप्रेशन में चल गया। और उसके बाद जब मुझे होश आया तो मैं क्यूंग होंग एकेडमी के यहाँ पे था। मैं यहाँ रोनिक सील डिपार्टमेंट पे हूँ। मैं इन सबको ये सारी स्किल सिखाता हूँ। मुझे लगा था कि जैसे ही मुझे सिस्टम मिल जाएगा मैं काफी ताकतवर बन जाऊंगा और पिछली लाइफ से ये लाइफ मेरी बहुत बढ़िया होने वाली है। मैं सबको दिखाता कि मैं कितना ज्यादा ताकतवर हूँ, पर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। ये सिस्टम अपीयर हुआ, इसका नाम था firewood chopping सिस्टम। पर किसे पता था ये लकड़ियों को काटने के अलावा मुझे और कोई मिशन नहीं देगा। मैं ऑलरेडी इतने सारे लकड़ियों को चॉप कर चुका हूँ कि मैं एक सेंध बन चुका हूँ, पर असल में मैं सिर्फ लाइट स्टेज में हूँ। तभी यहाँ पे एक लड़का आ जाता है जो कि इसे कहता है कि ग्रैंड मास्टर बे, हेड मास्टर ने मुझे आपको इन्फॉर्म करने के लिए कहा है कि फ्रंट माउंटेन पैलेस एग्जामिनेशन थोड़ी देर में शुरू होने वाला है, तो आपको फ्रंट यार्ड में चले जाना चाहिए ताकि आप अपने लिए एक स्टूडेंट को सिलेक्ट कर सके। पर ये सोच रहा होता है कि इसका कल्टीवेशन लेवल इतना लो है, कौन सा स्टूडेंट इसे चुनेगा। ये फिर इसे कहता है कि ठीक है मैं समझ गया, और ये लड़का यहाँ से चले जाता है। यहाँ पे फिर बे सोचता है कि मेरा रेलम इतना कम है कि मुझे कोई भी स्टूडेंट नहीं चुनेगा, पर मैंने काफी दिनों से बारबेक्यू नहीं खाया, तो बेटर यही रहेगा कि मैं वहां पे जाके उस ड्रैगन को देखूं जो कि चैन वू एप्स के वहां पे है कि वो बड़ा हुआ है कि नहीं। वहीं पे हमें एनरोलमेंट प्लाजा के यहाँ दिखा जाता है, जहाँ पे हम देखते कुछ लोगों को और एक आदमी को जो कि होता है आउटलैंड स्वॉर्डमैन जियांग हेमिंग। यहाँ पे लोग उसकी तारीफ कर रहे होते हैं कि आपके स्वॉर्ड डिपार्टमेंट में काफी सारे स्टूडेंट शामिल होना चाहते हैं, आपने करीब 500 डिसिप्लिन को अपने यहाँ पे ले लिया है। ये कहता है ऐसी कोई बात नहीं है। तभी यहाँ पे एक और आदमी कहता है वही अगर दूसरी ओर देखा जाए तो ग्रैंड मास्टर बे को किसी भी स्टूडेंट ने अप्लाई नहीं किया है, साथ ही साथ वो यहाँ पे आए भी नहीं है। तो दूसरा आदमी कहता है कि अगर वो यहाँ पे आ भी जाता तो भी उसके लिए काफी शर्मिंदगी की बात होती, क्योंकि इतने साल बीत जाने के बाद वो अब तक लाइट स्टेज में। ये कहता है कि हाँ, पर आखिरकार उस जैसे ट्रैश को कूल वन पिक क्यों दिया गया है, वो जगह सबसे सुंदर है पूरे एकेडमी में। तभी यहाँ पे हेमिंग कहता है कि ग्रैंड मास्टर बे सचमुच पागल हो चुकी है, वो यहाँ पे एक भी स्टूडेंट रिसीव नहीं कर रहे पूरे दस साल से, साथ ही साथ वो यहाँ पे आ भी नहीं रहे, ये बिल्कुल गलत है। ये फिर हेडमास्टर को कहता है कि हेडमास्टर मैं चाहता हूँ कि आप ग्रैंड मास्टर बे की जो पोजीशन है उन्हें वहां से हटा दीजिए, वो टीचिंग के काबिल बिल्कुल भी नहीं है और साथ ही साथ वो एकेडमी के रूल भी नहीं मानते, अगर हमें एकेडमी को बचाना है तो हमें उन्हें निकालना जरूरी है। पर हेडमास्टर से कहते कि जूनियर ब्रदर बे अपने सारे कल्टीवेशन को खो चुके हैं और दस साल से वो सिर्फ लाइट स्टेज में है, और ये सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि वो एकेडमी को प्रोटेक्ट कर रहे थे। ये कहता है कि हम ग्रैंड मास्टर बे के कंट्रीब्यूशन को एकेडमी के लिए कभी भी नहीं भूल सकते, पर उनके जैसा अभी स्टेट है वो बिल्कुल भी टीचर बनने के काबिल नहीं है। तभी एक आदमी कहता है कि हम ऐसा क्यों नहीं करते, हम उनकी पोजीशन से उन्हें हटा देते और क्वीन लुआन पीक में उन्हें रहने देते हैं। तभी यहाँ पे बे कहता है कि तुम्हारा शुक्रिया मेरे बारे में चिंता करने के लिए, और सचमुच मुझे ये सुन के काफी अच्छा लगा कि तुम सब मेरे बारे में फिक्र करते हो।
पर हेमिंग इसे कहता है कि ग्रैंड मास्टर भी आपकी स्पिरिट को देख के मुझे काफी अच्छा लगा, पर ये थोड़ा ह्यूमनिटिक नहीं है कि आप एक स्नेक को पकड़ते हुए इंजर्ड हो गए। ये कहता है कि ये बीस की कल्टीवेशन काफी ताकतवर थी, ये लगभग मुझे मार ही देता। इसके ये बात सुन के लोग यहाँ बात करने लग जाते कि इंस्ट्रक्टर बे की कल्टीवेशन वैसे तो वीक है, पर उसी के साथ वो काफी ह्यूमरस भी है। वो स्नेक सीधे सीधे एक ऑर्डिनरी स्नेक लगता है, आखिरकार उसकी कल्टीवेशन कैसे हो सकती है? पर एक लड़की को फील हो पा रहा होता है कि वो स्नेक काफी खतरनाक है। तभी हेमिंग इसे कहता है कि ग्रैंड मास्टर भी आप काफी इंजर्ड लगे हो, आपको जल्दी से ट्रीट करवा लेना चाहिए। पर अच्छी बात यह है कि मेरे पास फाइव एलिमेंट्स पिल के कल्टीवेशन युआन है और ये मैं तुम्हें देने के लिए तैयार हूँ, पर इसमें एक शर्त है, अगर इनमें से किसी एक भी स्टूडेंट ने तुम्हें अपने टीचर के तौर पे चुना तभी मैं ये तुम्हें दूंगा, और अगर किसी ने भी तुम्हें नहीं चुना तो तुम्हें यहाँ से रिजाइन करना पड़ेगा। ये कहता है कि मैं काफी ज्यादा लेजी हूँ तुम्हारे इस तरह का गेम खेलने के लिए और मुझे पता है कि मुझे एक भी स्टूडेंट नहीं मिलेगा इस साल भी, तो मैं पहले वापस जा रहा हूँ। पर ये कहता है कि नहीं, तुम वापस नहीं जा सकते। ये फिर हेडमास्टर को कहता है कि इंस्ट्रक्टर बे जो है वो काफी ज्यादा लेजी हो चुकी है और उनका रेल्म में काफी ज्यादा लो है, वो टीचर बनने के बिल्कुल भी काबिल नहीं है, प्लीज उसे डिसमिस कर दीजिए। यहाँ पे सभी लोग इसके बारे में बात करने लग जाते हैं। हेडमास्टर फिर कहते हैं कि जूनियर बे तुम्हारे इसमें क्या विचार है? ये कहता है कि मुझे इसे कोई प्रॉब्लम नहीं है, वैसे भी मैं कुछ नहीं करता और मैं कुछ करना भी नहीं चाहता। हेडमास्टर कहते हैं कि ठीक है, मैं आज से अनाउंस करता हूँ कि जो बे है वो आज से यहाँ का टीचर नहीं है। पर तभी यहाँ पे एक लड़की आ जाती है जो कि इन्हें कहती है कि रुकिए, मैं इंस्ट्रक्टर बे के अंदर स्टडी करना चाहती हूँ, यानी कि मैं उनकी स्टूडेंट बनना चाहती हूँ, मैं उनसे रेनिक सील आर्ट सीखना चाहती हूँ। ये सुन के सभी लोग हैरान हो जाते हैं। हेमिंग इसे कहता है कि बे लूचान के पास कुछ भी नहीं है तुम्हें सिखाने के लिए, अगर तुम उसकी स्टूडेंट बनोगी तो तुम एक मेड की तरह रहोगी, तुम्हारे अंदर काफी ज्यादा टैलेंट है और स्पिरिचुअल रूट्स भी। जब तक तुम मेरे स्वॉर्ड आर्ट डिपार्टमेंट पे रहने के लिए मान जाओगी मैं तुम्हें सबसे हाईएस्ट पोजीशन दूंगा। पर ये कहती कि नहीं, मैं अपना मन बना चुकी हूँ, प्लीज इंस्ट्रक्टर बे मुझे एक्सेप्ट कर लीजिए। ये कहते कि तुम अचानक से ये सारी चीजें क्यों कर रही हो, मैं रिफ्यूज करता हूँ। ये कहती कि ऐसा मत कीजिए। वही हेमिंग सोच रहा होता है कि डैम इट, आखिरकार ये कैसे हो सकता है, कोई यहाँ पे स्वॉर्ड आर्ट डिपार्टमेंट को गिव अप कैसे कर सकता है सिर्फ एक रूनिक सील को सीखने के लिए। आखिरकार उसने उस टैश को क्यों चुना? लगता है ये बेकी ही चाल थी ताकि वो मुझे अपने जाल में फंसा सके, पर चाहे वो जो कर ले उसे एक ना एक दिन मैं कुचल ही दूंगा। हेमिंग फिर इसे कहता है कि इंस्ट्रक्टर बे मुझे पता है कि आखिरकार तुम क्या चाल चल रही हो। ये फिर हेडमास्टर के पास चले जाता है और कहता है कि जैसे कि आपने देखा कि वो लड़की स्वॉर्ड आर्ट में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है, तो मैं उसे फोर्स नहीं कर सकता, तो मैं चाहता हूँ कि उसे इंस्ट्रक्टर बे की आप स्टूडेंट बना दीजिए। वही बे उस लड़की से पूछता है कि आखिरकार तुमने मुझे क्यों चुना, जबकि तुम्हें पता है कि मैं एक ट्रैश हूँ जो कि सिर्फ लाइफ स्टेज में है। ये इसके सवाल का कोई जवाब नहीं देती, पर ये मन में हमने सोच रही होती है कि मैं एक रिकार्नेशन हूँ एक इमॉर्टल की। पिछली लाइफ में मैं अपने मेमोरीज के साथ पैदा हुई थी, पर पिछली बार मैं कल्टीवेशन में बिल्कुल भी सक्सेसफुल नहीं हो पाई थी। इस बार मैंने स्वॉर्ड आर्ट डिपार्टमेंट को चुनने का सोचा था और मेरे टैलेंट और अपीयरेंस के साथ मैं 80% कल्टीवेशन रिसोर्सेज को डिपार्टमेंट से चुरा सकती थी, पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि आखिरी मिनट में मुझे एक जीनियस मास्टर मिल जाएँगे। मेरी आई साइट जो कि एक मॉर्टल की है, उसे मैं कभी भी धोखा नहीं खा सकती। ये जो स्नेक है ये एक ड्रैगन बनने वाला था और अगर ह्यूमन लेवल से इसे कंपेयर किया जाए तो ये सुप्रीम मास्टर बनने वाला था माइनस स्टेज का। बेशक पिछली लाइफ में मैं एक इमॉर्टल थी, पर मैं बिल्कुल भी हिम्मत नहीं करती एक ऐसे स्नेक से लड़ने का जो कि एक ड्रैगन बनने वाला हो। आखिरकार ये बंदा है कौन और इसने इतने बड़े ड्रैगन को कैसे हराया? हेडमास्टर फिर यहाँ पे अनाउंसमेंट करने लग जाते हैं कि जियांग को अब इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो मैं अब अनाउंस करने जा रहा हूँ। यहाँ पे ऐसे कहता है कि मुझे एक प्रॉब्लम है, मुझे कुछ कहना है। पर हेडमास्टर से कहते हैं कि ये डिसिप्लिन जो कि स्वाडा डिपार्टमेंट थी उसे अब रूनिक सील्ड कैरेक्टर डिपार्टमेंट में भेज दिया जा रहा है। हेडमास्टर फिर बे को कहते हैं ये तुम्हारे लिए काफी अच्छी बात है बे। बे कहता है कि खाक अच्छी बात है। अब ये रिक्रूटमेंट कॉन्फ्रेंस फिर खत्म हो जाती है। ये सब फिर जब वापस जाने लग जाते हो तो हेमिंग यहाँ पे बे को कहता है कि कांग्रेट्स बे, तुम कुछ ही महीनों में काफी ऊंचाइयों को छूने वाले हो। बे कहता है क्या ये पागल हो गया क्या? इसके बाद ये इस लड़की से पूछता है कि मुझे अब तक तुम्हारा नाम नहीं बताया। ये लड़की से बताती कि मेरा नाम सूली हुई है। ये फिर यहाँ सोचता है कि अगर मुझे पहले पता होता तो मैं यहाँ पे कभी भी नहीं आता। ये फिर इसे कहता है कि सूली हुई तुम्हारा नाम काफी अच्छा है। ये कहती कि आपका शुक्रिया मास्टर। पर बे यहाँ सोच रहा होता है कि मैं ऑलरेडी उसे अपने स्टूडेंट के तौर पर एक्सेप्ट कर चुका हूँ और मास्टर का यही काम होता है कि वो अपने स्टूडेंट को एक दिशा दिखाए। बाकी स्टूडेंट के ऊपर होता है कि आखिरकार वो अपने कल्टीवेशन को कैसे इंप्रूव करता है। जितनी भी आगे चीजें होंगी वो इसके ऊपर है। ये लोग फिर क्विंग लुआन पीक के यहाँ पे आ जाते हैं, जहाँ पे सू सोच रही होती है कि बेलूचन आखिरकार बुली क्यों हो रहा है, वो तो एक ताकतवर इंसान है ना, वो चाहे तो यहाँ पे क्वांग होंग एकेडमी को मिट्टी में मिला सकता है तुरंत ही। यहाँ पे बे फिर इसे कहता है कि मिस सू, मेरे इंस्ट्रक्शन के अंडर में मैं तुमसे कुछ चीजें क्लियर कर देना चाहता हूँ। पहली चीज, हम रूनिक सील के डिपार्टमेंट में कुछ भी प्लान नहीं करते, तुम्हें खुद से चीजों को आना चाहिए। दूसरी चीज, तुम कभी भी जा और आ सकती हो, तुम्हें मुझे बार बार रिपोर्ट देने की कोई जरूरत नहीं कि तुम क्या कर रही हो और क्या करना चाहती हो। तीसरी चीज, कल्टीवेशन रिसोर्सेज मेरे पास ज्यादा कुछ नहीं है क्योंकि मेरे पास स्टूडेंट्स नहीं है, पर चिंता मत करो, तुम मेरी पहली स्टूडेंट हो, इसी वजह से मैं तुम्हें पूरली ट्रीट नहीं करूंगा। तुम इन दोनों बुक्स का यूज करके चीजों को आराम से सीख सकती हो। और चौथी चीज अब तक मैंने सोची नहीं है, क्या तुम्हारे कोई सवाल है क्या? ये कहती कि नहीं, तो ये कहता है ये काफी अच्छी बात है, ये दोनों बुक आज से तुम्हारे हुए। पहले बुक्स में यहाँ पे अच्छे से लिखा गया है कि तुम यहाँ पे रूनिक सील को कैसे सीख सकते हो, ये इसके अंदर सारे प्रॉब्लम्स का जवाब है, पर तुम वो धीरे धीरे सीखोगी तो ही तुम्हारे लिए बेटर रहेगा। और दूसरी बुक है प्रैक्टिस एक्सरसाइज, ये भी काफी अच्छी बुक है, इसे तुम काफी कुछ सीख सकती हो। यहाँ पे मैंने प्रॉब्लम्स को मार्क कर रखा है, तुम्हें बस अच्छे से उसे फॉलो करना है। हाँ, ग्रीडी मत बनना, अगर तुम जल्दी से इसे लर्न करने की कोशिश करोगी तो तुम्हारे दिमाग में कुछ भी नहीं आएगा। और हाँ, बीच बीच में मैं तुम्हारी प्रोग्रेस चेक करते रहूंगा, तो लेजी बिल्कुल भी मत होना। ये कहती कि मैं सब कुछ समझ गई। ये फिर इसे कहता है कि डिसिप्लिन के क्वार्टर्स वहां पे है, वो सारे खाली है, तुम इनमें से कुछ भी चुन सकती हो।
अगर यहाँ पे तुम्हें कुछ भी कमी लगती है तो तुम यहाँ पे discipline of internal affair department के पास जाके इन चीजों की रिक्वेस्ट कर सकती हो, वो लोग ये चीज तुम्हारे लिए अरेंज करवा देंगे। ये सोचती है कि अब काफी देर हो चुकी है डिपार्टमेंट को ये रिक्वेस्ट करने के लिए, मुझे यहाँ पे बस सब्र रखना है और हार्ड वर्क करना है ताकि मैं दोबारा से एक इमॉर्टल बन सकूं। वहीं पे हम देखते हैं बे को, जो कि यहाँ पे उस सांप की स्किन को छील लेता है और उसे यहाँ पे काट देता है और यहाँ पे फ्राई करने लग जाता है। और ये स्मेल जब सू के पास जाती है तो ये स्मेल काफी अच्छी होती है। वो फिर खिड़की खोल देती है और वो देखती है कि यहाँ पे बे एक ड्रैगन को रोस्ट कर रहा होता है। ये ये देख के ये सोचती है कि ड्रैगन इमॉर्टल बीस्ट होते हैं, अगर आप उन्हें ऑपरेट करते हो तो आप उन्हें पार्टीज को देते हो और ये इन्हें रोस्ट करके यहीं पे खाया जा रहा है। पर ये स्मेल से काफी ललचा जाती है और वो सोचती है कि इतने सालों के बावजूद मैंने आज तक ड्रैगन का मीट नहीं खाया है। ये फिर यहाँ पे बे के पास चले जाती है और कहती है कि मास्टर मुझे थोड़ी भूख लग रही है, क्या मैं उसे थोड़ा खा सकती हूँ? बे इसे डायरेक्ट मना कर देता है और ये सोचती है कि मैं एक इमॉर्टल बीइंग हूँ, आखिरकार मैं जरे से मीट के लिए इतनी ज्यादा लालची कैसे हो सकती हूँ। पर फिर भी इसका लालच नहीं जा रहा होता और ये अपनी नजरों से इसे देखने लग जाती है। ये इसे कहता है कि मैंने तुम्हें एक बार कह दिया नो तो नो। तो ये इसे कहती है कि मास्टर आप बहुत ही ज्यादा मतलबी हो। तो इसे कहता है कि रुक जाओ। ये कहती है तो फिर मैं खा सकती हूँ क्या? ये कहता है कि हाँ। ये फिर इसे एक थोड़ा सा टुकड़ा देता है और कहता है कि तुम सिर्फ इसे लिक कर सकती हो। ये देख के ये काफी अजीब फील करती है, पर बे इसे कहता है कि डिसिप्लिन को अपने मास्टर को मतलब ही नहीं करना चाहिए। जब तुम इस चीज को लिक करोगी तो तुम्हें पता चल जाएगा कि आखिरकार तुम्हारे मास्टर ने ऐसा क्यों किया और ये तुम्हें वो क्यों नहीं देना चाहते थे। तो फिर ड्रैगन के इस टुकड़े को लिक कर लेती है और जैसी वो इसे लिक करती है उसके अंदर से सारी स्पिरिचुअल एनर्जी बाहर आ जाती है और वो काफी अच्छा फील कर रही होती है। थोड़ी देर में ये समझ आती है इतना से ड्रैगन का टुकड़ा आधे साल का कल्टीवेशन कंटेन करता है और इसका अभी इतना लेवल नहीं है कि डायरेक्टली ड्रैगन की मीट को खा सके। इतना सा टुकड़ा अगर ड्रैगन के इतने ज्यादा लेवल को कंटेन करता है, अगर ये डायरेक्टली इसे खा लेती तो ये यहाँ पे मर जाती। तो फिर इसका शुक्रिया करती है इसे ये देने के लिए। बे इसे कहता है कि तुम हर दिन सिर्फ एक ही लिक कर सकती हो। ये कहती कि ठीक है। हमें फिर आधी रात में दो लड़कों को दिखाया जाता है, जहाँ पे एक लड़का कहता है कि इंस्ट्रक्टर बे जिन घोड़ों को यहाँ पे बड़ा करते हैं उनके अंदर स्पिरिचुअलिटी है। पिछले साल काफी सारे क्लाइंट्स ने ट्राई किया था कि वो बे से उस घोड़े को चुरा ले, पर हर कोई पिट के वापिस आया। उसका दूसरा साथी उसे कहता है कि ब्रदर क्या हम दोनों इस चीज के लिए काफी रहेंगे क्या? ये कहता है कि घबराओ मत, इस बार मैं पूरी प्रिपरेशन के साथ आया हूँ। ग्रेट सीनियर ब्रदर ने हमें एक ऐसी चीज दी है जिसे पीते ही कोई सा भी जीव हो वो यहाँ पे बेहोश हो जाएगा, जिसके बाद हम इस घोड़े को अपने साथ वापस ले जाएंगे। तभी इन्हें कुछ आहट सुनाई देती है तो उसे कहता है कि अपना मुंह बंद करो। और ये होता है बे जो कि अपने घोड़े को घास दे रहा होता है। वो कहता है कि मुझे अच्छे से याद है जब मैं तुमसे पहली बार मिला था तुम एक छोटे से डोंकी की तरह थे, पर अब देखो तुम कितने ज्यादा सुंदर बन चुके हो। मैं भी सोने के लिए जा रहा हूँ तो आसपास का अच्छे से ख्याल रखना। और ये दोनों फिर उस घोड़े के पास ले जाते और कहते हैं कि अब उसे उसका घोड़ा अब कभी नहीं मिलने वाला, क्योंकि ये घोड़ा अब बीस्ट टेमिंग डिपार्टमेंट के वहां पे जाने वाला है। वहीं पे हमें सू को दिखाया जाता है जो कि बे की दी हुई किताबों को पढ़ रही होती है, पर तभी इसे कुछ आवाज आती है और ये सोचती है कि आखिरकार इतनी रात को किसकी इतनी हिम्मत कि वो यहाँ पे क्वीन लुआन पीक के ऊपर हमला करे। ये फिर बाहर चले जाती है ताकि वो उन्हें कुछ लेसन सिखा सके।
वही हम देखते हैं उन दोनों लड़कों को जो कि यहाँ पे इस घोड़े को जिसका नाम वू जी होता है उसे वो लिक्विड पिला रहे होते हैं। तभी यहाँ पे सु इसे कहती है कि आखिरकार तुम लोग कौन हो, अपना नाम बताओ। इसे देख के एक लड़का कहता है कि ब्रदर आखिरकार ये कौन है। ये लड़का इसे बताता है कि ये वही वियर्डो है जिसने शॉर्टमैनशिप डिपार्टमेंट ने सबसे हाई पोजीशन को छोड़ दिया ताकि वो स्ट्रेस बे की स्टूडेंट बन सके। ये लड़का फिर सु को कहता है कि मिस यही तुमसे रिलेटेड बिल्कुल भी नहीं है, तुम्हें अपने रूम पे जाके दोबारा सो जाना चाहिए। सो इन्हें कहती कि जब तक मैं यहाँ पे हूँ बिल्कुल भी हिम्मत मत करना किसी भी चीज को छूने की जो कि मास्टर की है। ये लड़का कहता है अगर तुम्हें अब चोट लगे तो बिल्कुल भी मुझे ब्लेम मत करना, और ये इसके ऊपर हमला कर देता है। पर सू सिर्फ एक ही लात से इसे यहाँ पे इंजर्ड कर देती है और इसे इसे काफी बुरी चोट आती है। यहाँ पे वो लड़का इसे पूछता है कि तुम ठीक तो ना। ये कहता है कि ये लड़की काफी ताकतवर है, पर फिक्र मत करो, इसे मैं अकेले हैंडल कर सकता हूँ। अगर तुम्हें लगे कि मुझे मदद की जरूरत है तो मेरी मदद करने के लिए आ जाना। ये कहता है कि ठीक है, जिसके बाद ये सू के ऊपर हमला कर देता है। पर सू यहाँ पे अपनी ताकत का यूज करके सीधे इसकी पीठ पे लात मारती है, जिसके बाद ये घिसता हुआ जमीन पे गिर जाता है और दूसरा लड़का फिर इसके ऊपर हमला करने के लिए आ जाता है। तभी यहाँ पे बे की आंखें खुल जाती है और वो देखता है कि सू यहाँ पे कुछ लड़कों से लड़ रही होती है। तो यहाँ पे ये खिड़की को बंद करके चुटकी बजाते यहाँ पे एक बैरियर बना देता है और इस बैरियर को देखते ही सू समझ जाती है ये साउंड प्रूफ रूम है। वो फिर इन्हें कहती है कि लगता है मास्टर का भी ऐसा कोई प्लान नहीं है कि इतनी आसानी से वो तुम्हें यहाँ से जाने दे। हमें फिर कुछ देर के बाद बीस्ट टेमिंग डिपार्टमेंट के ही शंग सैन को दिखाया जाता है, जहाँ पे इसे जब पता चलता है ये दोनों वहां से पिट के वापस आए तो इस चीज के ऊपर ये काफी ज्यादा गुस्सा होता है। ये दोनों इसे बताते हैं कि ग्रेट सीनियर हमने अपनी पूरी कोशिश की ताकि हम उसे वापस लेके आ सके, पर बे की नई स्टूडेंट वो काफी ताकतवर थी और हम उसका मुकाबला नहीं कर पाए। एक बार हमारी इंजरीज हील हो गई तो हम उसे वापस ले आएंगे। ये इन दोनों को फिर हीलिंग के पोशन दे देता है ताकि अपनी इंजरीज को हील कर सके। ये दोनों इस चीज के लिए इसका शुक्रिया करते हैं। शांगसेन फिर इसे कहता है कि इस चीज को अब मैं खुद से हैंडल करूंगा। ये फिर सभी बीस्ट टेमिंग डिपार्टमेंट के लोगों को क्वांग लॉन्ग पीक तक ले जाने लग जाता है और कहता है कि इस चीज के ऊपर मैं जस्टिस लेके रहूंगा। तभी एक लड़का यहाँ पे आ जाता है जो कि इसे कहता है कि बेबी एक इंस्ट्रक्टर है, अगर हम डायरेक्टली उसके पास अभी चले गए तो हम काफी सारी मुसीबत में फंस सकते हैं। पर शंगसन ने इसे कहता है कि तो फिर हम क्या करें, क्या हम ऐसे ही जाने दे, उस हॉर्स को हम ओन करते हैं, आखिरकार उसकी हिम्मत कैसी हुई उस हॉर्स को हमारे से छीनने की। ये कहता है कि मेरा मतलब ये नहीं था, मैं बस ये कहना चाहता हूँ कि उसकी स्टूडेंट ने काफी सारे एकेडमी के रूल्स को वायलेट किया है। हम उन दोनों स्टूडेंट्स का यूज करके यहाँ पे ऐसा दिखाएंगे कि उस लड़की ने इन दोनों को बहुत बुरी तरह मारा है बिना किसी वजह के, और जब लॉ इन्फोर्समेंट ये सारी चीजें सुनेंगी तो वो पक्के से हमारा जरूर साथ देंगे और बे यहाँ पे स्पीचलेस हो जाएगा। और जैसी ये सारी चीजें होगी, अगर उसे अपने स्टूडेंट को बचाना होगा तो हम कंपेंसेशन के तौर पर वो जुई को वापस मांग लेंगे। ये कहता है कि तुम्हारा प्लान काफी बढ़िया है। हमें फिर अगले दिन बे को दिखाया जाता है जो कि अभी भी सो के उठा होता है, पर वो देखता है यहाँ पे सू ने बिल्कुल भी नींद नहीं ली होती है। पर बे से पूछता है कि कल रात को जो तुमने बुक पढ़ी थी वो कैसी थी। ये इसे कुछ जवाब नहीं देती। दरअसल ये पूरी रात जागी हुई थी ताकि वो यहाँ पे उस बुक को समझ सके, पर पूरी रात जागने के बावजूद और स्पिरिट एनर्जी खत्म करने के बावजूद ये सिर्फ आधे पेज को पढ़ पाई है अब तक, और इसी वजह से इसके सवाल का जवाब देने के लिए काफी हेजिटेट कर रही होती है। ये इसे कहते हैं कि घबराओ मत, मैं तुम्हें कुछ कहने नहीं वाला, तुम बताओ तुमने कहाँ तक पढ़ा है।
ये इसे कहती है कि मास्टर अगर मैं सच कहूँ तो मैंने सिर्फ आधा पेज पढ़ा है। इसकी ये बात सुन के ये काफी शौक हो जाता है और कहता है कि तुमने सिर्फ आधा ही पेज पढ़ा है पूरी रात में। ये कहती कि हाँ मुझे माफ कर दीजिए मास्टर, मैं एक डिसअपॉइंटमेंट हूँ। ये कहता है कि नहीं, तुम्हें कुछ गलत फहमी हुई है, मैं तुमसे डिसअपॉइंटमेंट नहीं हूँ, मैं काफी ज्यादा सरप्राइज हूँ। मुझे लगा था कि तुम उस बुक के सिर्फ कुछ ही सवालों को पढ़ पाओगी। तो ये कहते कि आप ऐसा कह रहे हो कि आप मुझे स्टूपिड समझते हो। ये कहता है ऐसा कुछ भी नहीं है, मैं काफी खुश हूँ, इसी वजह से मैं सरप्राइज भी हूँ। ये फिर सोचता है कि उस बुक की कलेक्शन जो है वो मेरे रूल्स और सील कैरेक्टर की है, मैंने कभी एक्सपेक्ट नहीं किया था कि वो पूरी रात में आधे पेज को पढ़ डालेगी। ये फिर इसे कहते कि वैसे तो रूल्स और कैरेक्टर की यहाँ पे नॉलेज होनी चाहिए, पर तुम्हें यहाँ पे रश करने की कोई जरूरत नहीं है। तुम इस टोकन से एकेडमी के लाइब्रेरी में एंटर कर सकती हो, जहाँ पे तुम किसी भी तरह की बुक को पढ़ सकती हो और मार्शल आर्ट स्क्रिप्ट को भी ले सकती हो। और अगर तुमने टोकन्स के लेवल को बढ़ा दिया तो उतने ही अच्छे बुक्स और उतने ही अच्छे मार्शल आर्ट स्क्रिप्ट को तुम अच्छे से पढ़ पाओगी। तो इसे पूछती कि आखिरकार टोकन का लेवल बढ़ाने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा। ये इसे बताता है कि तुम्हें इसके लिए मिशन को कंप्लीट करने पड़ेंगे जो कि एकेडमी बीच बीच में कभी भी रिलीज कर देती है। तुम्हें उन ट्रायल्स में पार्टिसिपेट करने पड़ेंगे, उसमें काफी सारे डिसिप्लिन पार्टिसिपेट करते हैं। ये कहती कि मास्टर मैं समझ चुकी हूँ, पर वही ये मन में सोच रही होती है कि अगर इस टोकन को मास्टर की बुक से कंपेयर किया जाए तो ये उसके करीब भी नहीं आता। मैं दस हजार साल तक इमॉर्टल रह चुकी हूँ, तो मेरे पास मार्शल स्क्रिप्ट की कमी बिल्कुल भी नहीं है। जो सीक्रेट स्क्रिप्ट मास्टर ने मुझे दी है वो मेरे लिए काफी है, मैं अपनी पूरी जिंदगी इसे लर्न कर सकती हूँ, मुझे और किसी चीज की भी जरूरत नहीं है। तभी यहाँ पे इन्हें कुछ आवाज आती है जो कि यहाँ पे सू को नीचे बुला रहे होते हैं ताकि वो उसकी पनिशमेंट एक्सेप्ट कर सके। ये यहाँ पे इसे बताती है कि मास्टर मुझे लगता है ये वही थग्स है जो कि कल रात को किंग लुआन पीक के यहाँ पे एंटर कर दिए थे। उन्हें मैंने संभाल लिया था, पर लगता है कि मैंने उन्हें कुछ ज्यादा ही मार दिया था। वे कहते हैं कि घबराओ मत, ये सारी चीजें मैं हैंडल कर दूंगा, तुम्हें बस अपनी ट्रेनिंग पे ध्यान देने की जरूरत है। अब चलो बाहर चलते हैं और देखते हैं कि बाहर की सिचुएशन कैसी है। ये दोनों फिर जब बाहर जाते हैं तो ये लोग देखते हैं दो ऑफिसर को जो कि लॉ इन्फोर्समेंट हॉल के यहाँ से होते हैं। यहाँ पे एक बंदा जिसका नाम सॉन्ग लांग होता है वो इसे कहता है कि लॉ इन्फोर्समेंट यहाँ पे आई है क्योंकि यहाँ पे सुलियो के खिलाफ किसी ने रिपोर्ट करवाई है। हमें पता चला है कि आपके डिसिप्लिन ने सारे रूल्स के इग्नोर करके अपने ही एकेडमी के डिसिप्लिन को हर्ट किया है, तो इसी वजह से आपको सुलियोन को हमें हैंड ओवर कर देना चाहिए। ये इसे कहता है अगर मैं ऐसा ना करूँ तो क्या होगा, तुम्हारे पास इस चीज का क्या सबूत है। तभी दूसरा ऑफिसर जिसका नाम जाओ चैन होता है वो इसे कहता है कि हमारे पास काफी सारे एविडेंसेस है मिसू के खिलाफ, तो आप उन्हें हमारे हवाले कर दो तो ही बेटर रहेगा। बे कहता है इतनी भी जल्दी क्या है, एक इंसान है जिससे मैं कुछ चीजें क्लियर करना चाहता हूँ। मैं ये पूछना चाहता हूँ कि वो दो डिसिप्लिन जो कि बीस्ट टेमिंग डिपार्टमेंट के यहाँ से थे, मुझे ये बताओ कि वो आधी रात को क्विंग लुआन पीक के यहाँ पे क्या करने के लिए आए थे, आखिरकार तुम ये एक्सप्लेन कैसे करोगे। शैंगशंग इसे कहता है कि वो दोनों स्टूडेंट गलती से कुआंग लुआंग पीक के यहाँ पे घुस गए थे और उस चीज के लिए ऑलरेडी मैं उन्हें पनिश कर चुका हूँ। ये कहता है कि एक्सीडेंटली, ये तो काफी अच्छी बात है, मेरी भी स्टूडेंट ने गलती से उन्हें इंजर्ड कर दिया और इस चीज को मैं खुद से हैंडल कर सकता हूँ, तो मेरे हिसाब से लॉ इन्फोर्समेंट हॉल की यहाँ पे कोई भी जरूरत नहीं है। यहाँ पे शैंगशंग इसे कहता है कि वहीं पे रुक जाओ, लॉ इन्फोर्समेंट हॉल ने तुम्हारे स्टूडेंट को गिल्टी माना है तो इसी वजह से तुम्हें रूल्स को मानना पड़ेगा अगर तुम ये नहीं करते हो तो तुम्हारे लिए काफी बड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। बे से कहता है क्या तुम मुझे ये सिखाने की कोशिश कर रहे हो कि मुझे क्या करना चाहिए और क्या नहीं। ये देख के ये काफी घबरा जाता और कहता है कि सीनियर ब्रदर्स, आपने देखा कि वो एकदम पागल हो चुका है, वो यहाँ पे कुछ भी कर रहा है, वो अपने स्टूडेंट की गलतियों को छुपाने के लिए कुछ भी कर सकता है। तो मैं आपसे विनती करता हूँ कि सू को उससे दूर कर दीजिए, इससे पहले कि कुछ बड़ी गड़बड़ी कर दे वो। ये दोनों फिर बे से यहाँ पे लड़ने के लिए आ जाते हैं और इनमें से एक कहता है कि इंस्ट्रक्टर बे, आपको पता होना चाहिए जो इंसान लॉ इन्फोर्समेंट से पंगा लेने की कोशिश करता है उसका कभी भी अच्छा अंत नहीं होता। ये ऐसे कहता है कि तुम कुछ ब्रैट्स हो जो कि ये कह रहे हो कि तुम लॉ इन्फोर्समेंट को प्रेजेंट करते हो, अगर सच कहूँ तो तुम इस चीज के काबिल बिल्कुल भी नहीं हो। तो यहाँ पे एक लड़का कहता है कि आखिरकार तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई लॉ इन्फोर्समेंट को ह्यूमिलेट करने की, आज मैं तुम्हें और तुम्हारी डिसिप्लिन को लॉ इन्फोर्समेंट के यहाँ पे ले जाके पनिश करूंगा। यहाँ पे ये दोनों फिर इसके ऊपर हमला कर देते हैं। वहीं पे यहाँ पे शंगसाइन सोच रहा होता है कि लू चैन, तुम्हें क्या लगता है क्या तुम अभी भी वही जीनियस इंस्ट्रक्टर हो जो तुम दस साल पहले हुआ करते थे, और उसी के साथ तुमने लॉ इन्फोर्समेंट को यहाँ पे भड़का दिया है, तुम्हें क्या लगता है तुम उनसे बच पाओगे? लगता है तुम्हें अपनी जिंदगी ज्यादा प्यारी नहीं है। पर बे यहाँ पे सू को आगे कर देता और कहता है कि मुझे दिखाओ कि आखिरकार पिछली रात तुमने क्या सीखा, मुझे डिसअपॉइंट मत करना। ये कहते कि ठीक है। ये दोनों फिर इसके ऊपर हमला कर देते हैं, पर यहाँ पे सो इनके हमलों को रोक देती है और इनके ऊपर बचते बचाते किसी तरह हमला कर देती है। पर जब भी ये दोनों इसके ऊपर हमला करते हैं ये इसके हमले को डॉज कर देती है। पर कुछ ही देर में यहाँ पे सू को एहसास हो जाता है कि ये दोनों काफी ज्यादा कमजोर है और ये मास्टर से लड़ने के तो बिल्कुल भी लायक नहीं है, और ये फिर इनके हमले को डॉज करने लग जाती है और हवा में यहाँ पे चीजों को लिखने लग जाती है। वही दूसरा लड़का सोच रहा होता है कि आखिरकार सू लियो यहाँ पे क्या कर रही है, आखिरकार वो रूम्स को यहाँ पे हवा में ड्रॉ क्यों कर रही है। वही दूसरा लड़का सोच रहा होता है कि लगता है वो हमें हल्के में ले रही है, हम दोनों को इसके ऊपर एक साथ हमला करना पड़ेगा। ये दोनों फिर एक साथ इसके ऊपर हमला कर देते हैं, पर सू इनके हर एक हमले को डॉज कर देती है और हवा में फिर भी ड्राइंग बना रही होती है। ये दोनों फिर इसके ऊपर एक और बार हमला कर देते हैं। तो यहाँ पे सू कहती है कि लगता है तुम लोग काफी ज्यादा जिद्दी हो, तुम लोग मुझे अपनी ड्राइंग को फिनिश करने नहीं दे रहे हो। ये कहते हैं कि हमें इस चीज से बिल्कुल भी फर्क नहीं पड़ता, आज हम तुम्हारा खात्मा करके रहेंगे। सू ने कहती कि तुम दोनों तो मुझसे भी लड़ने के काबिल नहीं हो। ये फिर यहाँ पे अपने ताकत का छोटा सा टुकड़ा यूज करके इन दोनों के ऊपर हमला कर देती है, पर ये दोनों किसी तरह इसके हमले को रोक देते हैं। तो ये कहती है कि लगता है मुझे थोड़ा और ज्यादा सीरियस होना पड़ेगा। ये फिर अपनी ताकत का यूज करके इसके ऊपर हमला कर देती है और ये दोनों कुछ भी नहीं कर पाते। इन दोनों का काफी बड़ा झटका लगता है। पर इसे देख के यहाँ पे बे सोच रहा होता है कि इसका थंडर एट्रीब्यूट है और जो स्नेक गेल मैंने पकड़ा है उसका एट्रीब्यूट मैं इसे नहीं दे सकता। लगता है मुझे चैंगव्यू वापस जाना पड़ेगा ताकि मैं इसके लिए थंडर एट्रीब्यूट ढूंढ सकूं जिससे ये अपने रेल में ब्रेक थ्रू कर सके। उतने में वो दोनों लड़के कहते हैं कि जूनियर ब्रदर ही, क्या तुम कोई मूव नहीं करने वाले हो, हम तुम्हारी वजह से यहाँ पे आए थे। ये सोचता है क्या तुम दोनों पागल हो चुके हो, आखिरकार तुम दोनों ने मुझे क्यों बुलाया? तुम दोनों मिलकर भी उसे नहीं हरा पाए तो तुम्हें क्या लगता है मैं अकेला उसे हरा पाऊंगा? तभी यहाँ पे सु इसके ऊपर हमला कर देती है और ये होता है एक रून जो कि इसके ऊपर अटक जाता है, जिसे ये बिल्कुल भी हिल नहीं पा रहा होता है। बे फिर सू को यहाँ पे ये सब रोकने के लिए कहता है और वो ऐसा कर देती है। वो लड़का फिर यहाँ पे इसे कहता है कि बे तुमने काफी बड़ी गलती की है, तुमने अपने डिसिप्लिन के क्राइम को छुपाने के लिए हमसे लड़ने की हिम्मत की, आखिरकार तुमने लॉ इन्फोर्समेंट को क्या समझ रखा है, तुम इस चीज को रिग्रेट करने वाले हो। ये कहता है कि रिग्रेट, जिस इंसान को रिग्रेट करना चाहिए वो हम नहीं है, वो तुम तीनों हो। ये कहता है कि तुम्हारा मतलब क्या है। बे फिर अपने सामने इन तीनों को झुकने के लिए कहता है। यहाँ पे वो आदमी कहता है ये इम्पॉसिबल है, आखिरकार ये कैसे हो सकता है, तुम अभी तक लाइट स्टेज में हो, आखिरकार तुम्हारी इतनी ताकत कैसे हो सकती है। बे इसे कहता है कि भूलो मत, ये क्विंग लुआंग पीक है। तो ये कहता है क्या तुम अपनी ताकत को रिकवर कर चुके हो। उसका साथी इसे बताता है कि उसने अब तक रिकवर नहीं किया है। जो इंस्ट्रक्टर होते हैं वो ली फैंग के स्पिरिचुअल क्वाई को बोरो कर सकते हैं, जिस वजह से वो हमारे ऊपर भारी पड़ रहा है। ये फिर यहाँ पे अपने टोकन का यूज करके अपने साथी के साथ यहाँ से भाग जाता है, पर ये दोनों शंगशन को अपने साथ नहीं ले जाते। तो बे इसे कहता है कि तुम यहीं पे किनल डाउन करोगे जब तक सीनियर ब्रदर यू मुझसे पर्सनली यहाँ के बात नहीं कर लेते। ये दोनों फिर यहाँ पे vice instructor of beast taming department Cheng Kun को ये सारी चीजें बता देते हैं। तो ये से कहता है कि क्या शंगचन अभी वहीं पे झुका हुआ है? ये कहता है कि हाँ। तो ये से कहता है कि तुम दोनों लॉ इन्फोर्समेंट के वहां पे लौट सकते हो, इस चीज को मैं अकेले हैंडल कर लूंगा। ये दोनों कहते हैं कि आपका शुक्रिया। ये फिर अपने स्टूडेंट यिन है को कहता है कि कल रात को तुम मेरे साथ चलना क्विंग लुआन पीक में, ताकि हम तुम्हारे मास्टर ब्रदर को वापस लेके आ सके। ये कहता है कि जैसा आप कहे मास्टर। हमें फिर अगले सुबह बे को दिखाया जाता है जो कि यहाँ पे खाना खा रहा होता है और वो सोच रहा होता है कि आज पूरा दिन बीतने वाला है, पर अब तक बीस्ट टेमिंग डिपार्टमेंट से कोई भी नहीं आया। ये इस चीज से काफी बोर हो चुका होता है, जिसके बाद ये यहाँ पे सू के पास चले जाता है, जहाँ पे उसके ऊपर पीछे से हमला कर देता है, पर सू इसके हमले को रोक देती है। ये इसे कहता है कि तुम काफी अच्छे से मूव कर पा रही हो। ये कहती है कि आपका शुक्रिया मास्टर, आपने मुझे ये सब सिखाया है। ये कहता है ऐसी बात नहीं है। जिसके बाद ये इसे कहता है कि अगर बीस्ट टेमिंग डिपार्टमेंट से कोई भी यहाँ पे आए तो इस सील का यूज कर लेना। ये कहती कि चिंता मत करिए मास्टर, इस चीज को मैं अकेली हैंडल कर लूंगी और मैं आपको तकलीफ होने बिल्कुल भी नहीं दूंगी। ये इसे कहता है कि कल सुबह तक मैं यहाँ पे वापस आ जाऊंगा। तो कहती कि घबराइए मत मास्टर, यहाँ पे कुछ भी नहीं होने वाला, आप आराम से वापस आ सकते हो। हमें फिर बताया जाता है कि एव्स ऑफ चेंगवू जो है वो रेजिडेंट है यान हुआंग डीमंस का। यहाँ पे जितने अंदर आप जाते रहते हो उतने खतरनाक डीमन रेसेस के रेल्म्स आपको मिलते रहते हैं। इसकी शुरुआत होती है क्वांग होंग अकेडमी से, फिर आता है ग्रीन राइनो क्लिप से, उसके बाद आती है जूली वैली, फिर आती है व्हाइट वॉल रेंज और आखिर में आती है कोल्ड ड्रैगन पिलर। इस जगह के सबसे डीपेस्ट पार्ट में सबसे खतरनाक ट्वेल्व एंसेस्टर डीमंस रहते हैं। इन खतरनाक डीमन से महायाना स्टेज वाले लोग भी लड़ने से अवॉइड करते हैं।
वहीं पे हम देखते बे को जो कि हवा में उड़ रहा होता है और थोड़ी देर के बाद वो एक चोटी के यहाँ पे आ जाता है और सोचने लग जाता है कि सू का जो करंट रेल्म है उस हिसाब से अगर देखा जाए तो एंसेस्ट्रल डीमंस के मटेरियल को यूज नहीं कर सकती, तो बेटर यही रहेगा कि मैं एक डीमन किंग को ढूंढूं जिसके पास लाइटनिंग एट्रीब्यूट हो। तभी इसकी नजर एक लड़की पे जाती है जो कि यहाँ से भाग रही होती है और वो इन्हीं की एकेडमी की स्टूडेंट होती है। वो सोचता है कि आखिरकार ये यहाँ पे क्या कर रही है। तभी उस लड़की के कोई ऊपर हमला कर देता है और ये अपने आप को छुपा लेता है ताकि वो ऑब्जर्व कर सके कि आखिरकार ये सब यहाँ पे चल क्या रहा है। तभी यहाँ पे दो लोग आ जाते हैं जो कि इसे कहते हैं कि भागने का आप कोई फायदा नहीं है, तुम आखिरकार भाग क्यों रही हो, तुम्हें बस हमारे साथ खेलना है। ये कहती है कि मैं तुम्हारे सपनों में तुम्हारे साथ खेलूंगी। ये इसे कहता है कि तुम तो फोर आर्ट डिपार्टमेंट से हो जो कि फीमेल पेट है एकेडमी की, तुम्हें थोड़ा अच्छे से बिहेव करना चाहिए। तुम अगर अच्छी लड़की की तरह बिहेव करोगी तो शायद ऐसा भी हो सकता है कि हम थोड़ी देर के बाद तुम्हें यहाँ से जाने दे। और यहाँ से जो कहानी वो भी कंटिन्यू जाती है। गाइस आपको ये एपिसोड कैसा लगा कैसे नहीं प्लीज comment बताना मत भूलना। इस कहानी में मैंने टोटल पांच चैप्टर एक्सप्लेन किए शुरू किए। अगर आपको ये कहानी पसंद आती है तो मैं इसके और भी चैप्टर्स लाऊंगा। अगले जो चैप्टर्स होने वाले हैं वो इसके पांच के बाद सीधा दस दस चैप्टर करके आने लग जाएंगे, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि बीस बीस और पच्चीस पच्चीस चैप्टर भी आने लगे। आप बस comment बताना मत भूलना ये कहानी आपको कैसी लगी। और हाँ गाइस, इस वीडियो को थोड़ा रीच बढ़ा दो, अगर इसकी रीच बढ़ गई तो डेफिनेटली इसके और भी वीडियोस आएंगे, वरना और भी मानवास और manhwa और काफी सारे एनिमीज भी मिलाने वाला हूँ। जाते सिर्फ इतना कहूंगा, thanks for watching, next मिलता है, होपफुली आप सब बढ़िया होंगे। Thanks for watching guys.